आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, the question is if real part of 1 by z that is equal to 3 then z lies on. तो z किस पे लाई करेगा वो हमें बताना है। Circle with center on y axis, circle with center on x axis not passing through origin, circle with center on x axis passing through origin, और लास्ट वाला क्या है, नन ऑफ दिस। ठीक है, तो सबसे पहले हम z के टर्म्स में क्या लिखते हैं, x प्लस आयोटा y। ठीक है, x प्लस आयोटा y, और हमें इसका क्या चाहिए, real part, real part of 1 upon x plus iota y। ठीक है, तो इसको सॉल्व करते हैं सबसे पहले, that is equal to 3। तो इसको सॉल्व करने के लिए हम इसमें क्या करेंगे, कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई करेंगे। सबसे पहले अंदर वाली टर्म में, बाद में सेपरेट होगा रियल और इमेजिनरी में। तो x plus iota y multiply with its conjugate, इसका कॉन्जुगेट कितना आएगा, x minus iota y divided by x minus iota y। ठीक है, bracket closed that is equal to 3, bracket closed that is equal to 3। ठीक है, अब यहाँ पे ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिया तो ऊपर क्या बचेगा हमारा, x minus iota y, x minus iota y divided by यहाँ क्या बचेगा, a square minus b square, क्योंकि ये क्या है ए प्लस बी, ये क्या है ए माइनस बी, तो यहाँ क्या बचेगा एक्स स्क्वायर माइनस में आयोटा स्क्वायर, आयोटा स्क्वायर क्या होता है माइनस वन, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, तो यहाँ आ जाएगा प्लस में y square that is equal to 3। अब यहाँ पे हमें कौन सा चाहिए, केवल रियल पार्ट। ठीक है, रियल पार्ट कौन सा है जिसमें इमेजिनरी वाला पार्ट नहीं है, x divided by x square plus y square. ठीक है, तो उसकी वैल्यू क्या है हमारी 3, x divided by x square plus y square that is equal to 3। ठीक है, तो यहाँ पे ये है हमारा, तो यहाँ से हम निकाल सकते हैं x square plus y square that is equal to, that is equal to x by three. ठीक है, यहाँ आ जाएगा ये एक्स बाई थ्री, तो ये हो गया हमारा इक्वेशन ऑफ ए सर्कल। ठीक है, this is our equation of a circle. तो ये हमारी इक्वेशन होगी किसकी, सर्कल की। अब हमें देखना है कि ये किससे पास कर रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे जनरल इक्वेशन क्या होती है सर्कल की, x square plus y square is equal to r square. ठीक है, ये जनरल इक्वेशन होती है। यहाँ पे ओरिजिन से इसमें सेंटर क्या होता है हमारा, सेंटर होता है जीरो जीरो और रेडियस की वैल्यू होती है आर। बट दूसरी इक्वेशन होती है हमारी सर्कल की जब वो ओरिजिन पे नहीं होता, x square plus y square plus two g x plus two f y plus c that is equal to zero. तो इसमें सेंटर क्या होता है हमारा, इसमें सेंटर होता है minus g comma minus f, ठीक है। तो यहाँ पे एफ तो हमारा क्या है जीरो, तो यहाँ पे एक्स एक्सिस का कोऑर्डिनेट क्या है, जब इसको इस तरफ लिखेंगे इक्वेशन को x square plus y square minus x by three that is equal to zero, ठीक है। तो यहाँ पे, यहाँ पे हमारा सेंटर क्या निकलेगा, इससे कंपेयर करने के बाद two g, two g x that is equal to minus में एक्स बाई थ्री, ठीक है। तो यहाँ से एक्स एक्स कैंसिल हो गया, ठीक है, और यहाँ पे जी की वैल्यू कितनी होगी हमारी माइनस वन बाई सिक्स, ठीक है। तो यहाँ पे सेंटर क्या हो गया हमारा माइनस वन बाई सिक्स, और एफ की वैल्यू तो इसमें है ही नहीं, वाई की वैल्यू तो वो क्या होगी हमारी जीरो, ठीक है। तो यहाँ पे आप डायरेक्टली देख रहे हो कि यहाँ पे x माइनस जीरो है, y माइनस जीरो है, तो यानी कि ये सेंटर से पास हो रहा है हमारा, ठीक है। सेंटर से पास हो रहा है मतलब सेंटर से पास होने का क्या मतलब है, अगर जैसे सेंटर है, ठीक है, सेंटर के कोऑर्डिनेट क्या होते हैं जीरो कॉमा जीरो, अगर हमारा जीरो कॉमा जीरो इसको सेटिस्फाई कर रहा है तो यानी कि ये सेंटर से पास कर रहा है, ठीक है। जब सेंटर को काटेगा तो उसकी इक्वेशन कि-, किसके बराबर होगी, जीरो के बराबर, तो x की वैल्यू जीरो, y की वैल्यू जीरो, x की वैल्यू जीरो, तो इस इक्वल टू जीरो के बराबर है, तो यानी कि ये ओरिजिन से पास कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा ये हो गया सेंटर के कोऑर्डिनेट्स और ये ओरिजिन से पास कर रहा है, तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, circle with centre on y axis, ये तो गलत है, वाई के कोऑर्डिनेट्स ही नहीं है। Circle with centre on x axis and not passing through origin, ये भी गलत है, सेंटर से पास कर रहा है। Circle with centre on x axis, x axis पे ये हमारा centre passing through origin, origin से पास कर रहा है, यानी कि ओरिजिन जीरो जीरो को वो सेटिस्फाई कर रही है इक्वेशन, ठीक है। तो option third is correct. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।